इन्होंने क्या किया, इन्होंने पूरी दुनिया में हमें साबित कर दिया कि हिंदू तो सबसे नफरती धर्म के लोग हो गए। ये तो कुछ भी बोलते फिरते हैं यार। मंदिर बनाने से मंदिर कंक्रीट का जो वो ढांचा खड़ा होता है, भगवान उसमें नहीं बसते। भगवान बसते हैं सत्य में, भगवान बसते हैं सरलता में, भगवान बसते हैं करुणा में। इन्होंने तो हमारे लड़कों में जहर भर दिया है। और ये पेंशन भी अब जो नए रिक्रूटमेंट हुआ है उसमें पेंशन भी नहीं है, अब कोई आयोग का वेतन भी नहीं आ रहा है। तो जो सत्तर साल में कुछ नहीं कहने वाले गांव के लड़के जो गाली देते हैं कांग्रेस को, वो अपने बाबूजी का पेंशन देखेंगे तो वो किसके काल में बढ़ा है? मनमोहन सिंह के काल में बढ़ा है। स्टीव जॉब्स को कोई आमंत्रण देने नहीं गया था, जो एप्पल के फाउंडर है, वो आए, उन्होंने भारत की सत्यता देखा, मुंडी घुमा लिया, भगवा पहन के चले गए। हाँ, ये बोलते ना कि हमने भारत को यहाँ बुलंदियों पे पहुँचा दिया। किसी से भी पूछ लो भारत में रहना चाहते हो, सब कह रहे हैं कि यार कहीं चले जाएं तो बढ़िया रहे। रहना कौन चाह रहा है मैं बताता हूँ। ये जो दिमाग में जिनके चरस बोया है ना, वो किसके दिमाग में चढ़ा है? जिनके बाबूजी का सैलरी और पेंशन मनमोहन सिंह ने छठे आयोग में डबल कर दिया। जो बाबूजी के पेंशन पे पल रहे हैं गाँव में ना, कुछ करना है ना धरना है, लेकिन बाबूजी का पेंशन आ रहा है, उनका दिमाग जो है पगलाया हुआ है। तो जब कुछ ग्रोथ ही नहीं हो रहा है तो सरकारी आंकड़े जो इनका पन्ना प्रमुख वाला आंकड़ा आंकड़ा है ना, जो हर चीज़ को चुनाव चुनाव चुनाव, ऐसे तो योगी जी कह रहे हैं उत्तर प्रदेश में चार लाख नौकरी दे दी गई, तो फिर कौन से लड़के हैं जो आरआरबी के लिए, आरआरबी में पैंतीस हजार वैकेंसी के लिए कितने एप्लीकेंट आए पता है आपको? डेढ़ करोड़ एप्लीकेंट आए। अब सरकारी आंकड़े ये कह रहे हैं कि भारत में पिछले सत्तर साल के सबसे ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट का ग्राफ चढ़ा है। भारत में तीन साढ़े तीन करोड़ तो ये एक साल के अंदर अनएम्प्लॉयड हुए हैं।
नमस्कार, मैं सुनील और आज मेरे साथ अभिषेक हैं जो एक सोशल एक्टिविस्ट हैं, राइटर भी हैं। अभिषेक जी, आपको क्या लगता है कि उत्तर प्रदेश में अब की क्या होगा? अभी आपने देखा कल एक खबर आई है कि ऑस्ट्रेलिया के सैटेलाइट पैनल से वहाँ से एक फ़ोटो निकाली गई थी जिस पे ये दिखाया गया था, rahulgandhi ने बोला कि संसद में कि rahulgandhi ने झूठ बोला है कि वहाँ पे ऐसा हुआ वैसा हुआ, और कल ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एक खबर आई है कि वहाँ पे ऐसा नहीं हुआ था जो rahulgandhi जी बोल रहे थे।
हाँ। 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 हम्म। हाँ। हाँ। अरे मैं बता रहा हूँ, रक्षा मंत्री ने संसद में खड़े होकर बोला है कि चीन हमारी सीमा के अंदर घुस आई है। राजनाथ सिंह ने भारतीय सैटेलाइट से भारतीय से भारत भारत के भाजपा से चुना हुआ सांसद जो अरुणाचल का है, उन्होंने खड़े होकर बोला है कि चीन ने हमारे यहाँ गांव बना लिया है, और तुम ऑस्ट्रेलिया के उसका बात कर रहे हो। चीन हमारे जो पहले ये थे बिपिन रावत जी, इन्होंने बोला कि पाकिस्तान हमारा, पाकिस्तान से हमारा कोई खतरा नहीं, हमारा खतरा चीन से है। दो महीने नहीं बीता उनका हेलीकॉप्टर क्रैश हो क्रैश हो गया। कैसे हो गया भाई? का क्या?
उसकी तो उसकी उसकी तो जांच हुई है, वो तो एक हादसा था।
अरे जांच तो चलता है। हाँ मैं कह रहा हूँ ठीक है हादसा था। rahulgandhi rahulgandhi ने पार्लियामेंट में खड़े होकर बोला। मैं कह रहा हूँ कि रक्षा मंत्री जो ये हैं, जितना सिस्टम है, रॉ आईबी, इन सबका कोई बयान आया कि इनमें से क्या कुछ गलत है? तुम ऑस्ट्रेलिया का सर्वे बता रहे हो। चीन पाकिस्तान एक हुए हैं, ना सिर्फ चीन, भारत के जितने सहयोगी देश थे आज भारत के साथ कोई नहीं खड़ा। ना श्रीलंका खड़ी है, ना नेपाल खड़ा है, ना बर्मा खड़ा है, ना भूटान खड़ा है, सब चीन के साथ लामबंदी। और ये चीन क्या है?
आप भी सुनते रहोगे, जब हम बारहवीं में थे, ग्यारहवीं में थे, तो हम सुन रहे थे कि आने वाले दिनों में मतलब एशिया की बिगेस्ट इकोनॉमी में भारत और चीन एक दूसरे के प्रतिस्पर्धी है, भारत और चीन एक दूसरे से कॉम्पिटिशन कर रहे हैं। भारत के लड़कों ने देश विदेश में इतना अपना ऐश्वर्य फैलाया, इतना अपना मतलब पराक्रमण दिखाया। वो क्या हो गया कि सात साल के अंदर हम नेपाल और बांग्लादेश से पिछड़ गए। आज हंगर इंडेक्स का वो आया, चीन तो वर्ल्ड की बिगेस्ट इकोनॉमी बन गई और हम कहाँ चले गए, हंगर, हंगर इंडेक्स में बांग्लादेश के नीचे आ गए। दुनिया भर के सारे बेरोजगार भारत में हो गए। किसी से भी पूछ लो, किसी से भी पूछ लो, ये आसपास जो भी है क्या काम करते हैं ये,
लेकिन सरकारी आंकड़े तो कुछ और ही जवाब दे रहे हैं। सर, सरकारी आंकड़े तो ये बोल रहे हैं कि हिंदुस्तान के अंदर रोजगार दिया गया है,
क्या है सरकारी आंकड़े? अरे मैं सरकारी, अरे सरकारी आंकड़े ये कह रहे हैं कि भारत में पिछले सत्तर साल के सबसे ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट का ग्राफ चढ़ा है। भारत में तीन साढ़े तीन करोड़ तो ये एक साल के अंदर अनएम्प्लॉयड हुए हैं। कोई सा भी सेक्टर बताओ जो ग्रोथ कर रहा है, कोई सा भी एक सेक्टर। इवन यहाँ जैसे एनएचआई पे इतना नितिन गडकरी सड़क बना रहे हैं, अगर ये ट्रांसपोर्ट सेक्टर ही ग्रोथ कर रहा हो तो वही बताओ, गाड़ियाँ ही कम बन रही हैं, सारे ट्रांसपोर्ट सेक्टर ही घाटे में है। तो जब कुछ ग्रोथ ही नहीं हो रहा है तो सरकारी आंकड़े जो इनका पन्ना प्रमुख वाला आंकड़ा आंकड़ा है ना, जो हर चीज़ को चुनाव चुनाव चुनाव, ऐसे तो योगी जी कह रहे हैं उत्तर प्रदेश में चार लाख नौकरी दे दी गई, तो फिर कौन से लड़के हैं जो आरआरबी के लिए, आरआरबी में पैंतीस हजार वैकेंसी के लिए कितने एप्लीकेंट आए पता है आपको? डेढ़ करोड़ एप्लीकेंट आए। आरआरबी का क्या होता है, क्लरिकल लेवल का जॉब है, बीस पच्चीस हज़ार का जॉब। डेढ़ करोड़ लड़कों ने पैंतीस हज़ार वैकेंसी के लिए अगर अप्लाई किया है, तुम अंदाजा लगाओ कितने लड़के बेरोजगार हैं। उसका चुनाव तक तो ये करा नहीं, और उसका परीक्षा तक तो करा नहीं पा रहे, टेट का परीक्षा कैंसिल हो गया।
लेकिन
एसएससी की भर्तियां देख लो अच्छा कितनी आ रही हैं। बैंक की हर साल बैंक का साठ हज़ार रिक्रूटमेंट होता था, वो बारह हज़ार पे आ गया है।
लेकिन बीजेपी तो बोलेगी हम रोजगार दे रहे हैं।
अरे बीजेपी तो यार कुछ भी, बीजेपी तो कह रही है कि जो है हम जो है दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है। बीजेपी तो कहती है कि भारत विश्वगुरु बन गया। भारत विश्वगुरु था, भारत अपने शिक्षा से, नीतियों से, अध्यात्म के उससे विश्वगुरु था। जो हिंदुज्म के प्रिंसिपल है ना, पूरी दुनिया में हमारे धर्म प्रचारक नहीं गए, दुनिया के लोग आते थे, हिमाचल जाते थे, मुंडी मुड़ा के बौद्धिस्ट हो गए, कोई पता चला कि सन्यासी हो गए। स्टीव जॉब्स को कोई आमंत्रण देने नहीं गया था, जो एप्पल के फाउंडर है, वो आए, उन्होंने भारत की सत्यता देखा, मुंडी घुमा लिया, भगवा पहन के चले गए। इन्होंने क्या किया, इन्होंने पूरी दुनिया में हमें साबित कर दिया कि हिंदू तो सबसे नफरती धर्म के लोग हो गए। ये तो कुछ भी बोलते फिरते हैं यार। मंदिर बनाने से मंदिर कंक्रीट का जो वो ढांचा खड़ा होता है, भगवान उसमें नहीं बसते। भगवान बसते हैं सत्य में, भगवान बसते हैं सरलता में, भगवान बसते हैं करुणा में। इन्होंने तो हमारे लड़कों में जहर भर दिया है, नफरत के अलावा कुछ। गृह मंत्री, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री की क्या भाषा है, आप पश्चिम उत्तर प्रदेश में जाके देखो। इन्होंने हरियाणा में बोला कि जाटों के साथ कोई बिजनेस मत करो, जाटों को पूरी बिरादरी के खिलाफ खड़ा कर दिया। एक जाति को उन्होंने इतना साइडलाइन किया, किया कि नहीं किया? बोला कि सारे, सारी समस्याओं का जड़ जाट है।
बिल्कुल, लेकिन अभी तो जाटों को एक साथ ला रहे हैं ना, आप देखो ना उत्तर प्रदेश में।
अरे यही मैं कह रहा हूँ, यही मैं, यही मैं कह रहा हूँ ना, ये, ये मुनीम लोग हैं, इनको, इनको पूंजीपति बोलते हैं कि जाओ टैक्स लेके आओ, और टैक्स नहीं मिलेगा अगर
तो यह ये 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 क्या केवल उत्तर प्रदेश के चुनाव को देखते हुए हो रहा है?
ये और किस लिए हो रहा भैया? ये चुनाव में तो ये कुछ भी कर सकते हैं।
Jayant Chaudhary के ऊपर हाथरस में इन्होंने लाठी बरसाई, आज कह रहे Jayant Chaudhary इधर आ जाओ, बबुआ इधर आ जाओ। इनका तो कोई दीन ईमान है ही नहीं ना। इनका क्या है, इनका बस ये है चुनाव जीतना। चुनाव क्यों जीतना है? क्योंकि चंद पूंजीपतियों की जेब भरनी है इनको। सौ पूंजीपति के पास पूरे भारत का पैसा है। rahulgandhi ने पार्लियामेंट में स्टेटमेंट दिया, पार्लियामेंट्री स्टेटमेंट दिया है, डेटा दिया है कि कैसे अमीर और गरीब के बीच में जो खाई है वो लगातार लगातार बढ़ती जा रही है। ऐसे देश चलेगा, इस तरीके से चलेगा। यहाँ पे तो आसपास जितना पढ़ा लड़का है ना, इससे ये बोलते हैं ना कि हमने भारत को यहाँ बुलंदियों पे पहुँचा दिया। किसी से भी पूछ लो भारत में रहना चाहते हो, सब कह रहे हैं कि यार कहीं चले जाएं तो बढ़िया रहे। रहना कौन चाह रहा है मैं बताता हूँ। ये जो दिमाग में जिनके चरस बोया है ना, वो किसके दिमाग में चढ़ा है? जिनके बाबूजी का सैलरी और पेंशन मनमोहन सिंह ने छठे आयोग में डबल कर दिया। जो बाबूजी के पेंशन पे पल रहे हैं गाँव में ना, कुछ करना है ना धरना है, लेकिन बाबूजी का पेंशन आ रहा है, उनका दिमाग जो है पगलाया हुआ है। जिनको खुद करके खाना है वो सब अपने किस्मत पर फूट फूट के रो रहे हैं। समझ रहे हैं आप बात? और ये पेंशन भी अब जो नए रिक्रूटमेंट हुआ है उसमें पेंशन भी नहीं है, अब कोई आयोग का वेतन भी नहीं आ रहा है। तो जो सत्तर साल में कुछ नहीं कहने वाले गांव के लड़के जो गाली देते हैं कांग्रेस को, वो अपने बाबूजी का पेंशन देखेंगे तो वो किसके काल में बढ़ा है? मनमोहन सिंह के काल में बढ़ा है। गाँव में मनरेगा में रोजगार किसके समय में बढ़ा? तो मनमोहन। इन्होंने तो सात साल में क्या दिया? आप मुझे एक दो अचीवमेंट बताओ। आप बताओगे मंदिर बना दिया। अरे मंदिर हमें पूजा हमें करना है, मंदिर हम बनाएंगे, मोदी क्या है मंदिर बनाएगा?
नहीं, मैं नहीं कहूँगा, ये बीजेपी के लोग बोलते हैं मंदिर बना दिया, 370 हटा दिया है, रोड ट्रांसपोर्टेशन अच्छा कर दिया है।
हाँ यही तो, यही तो, हाँ मैं तीन सौ सत्तर हटाने से क्या फर्क पड़ा? कश्मीरी पंडित विस्थापित वहां चले गए।